All right, hey guys, what's up everybody, this side Saarvendra और आप सबका welcome है मेरे इस चैनल में। और ये चैनल है photo एडिटिंग के ऊपर बेस्ड और बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आते रहते हैं। अगर आपको इस चैनल के बारे में ज़्यादा नहीं पता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। इस पर मैं ट्यूटोरियल्स डालता हूँ, ऑसम photo मैनिपुलेशंस होती हैं और बहुत सारा ऑसम क्रिएटेड PNGs preset आप सबके लिए अवेलेबल रहती है, तो वो आपको एनहेंस और हेल्प करेगी photo एडिटिंग में। सो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा और आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे मैंने बहुत सारी पी एस टीज़ और पी एन जीज़ डाल रखी हैं आप सबके लिए कि आप प्रैक्टिस कर सकें और बहुत अच्छा आर्ट क्रिएट कर सकें। सो चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बार जो मैं बात करूँगा वो है competition जो मैंने हेल्ड करा था अपने थोड़े दिन पहले Instagram पे स्टोरी डाली थी, competition 2 हो रहा है जिसमें आप सबको पार्ट लेना है। आप अपनी कोई भी इमेज भेज सकते हो, कोई बैरियर नहीं है, चाहे आप फ़ोन पे करते हो, लैपटॉप पे करते हो, चाहे सुपर कंप्यूटर पे करते हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे को। मैं ज़रूर आपकी competition पिक्स देखूँगा। और इस बार मैंने 28 पिक्स के साथ सिलेक्शन लिया है और अगर आपका इस लिस्ट में पूरे में नाम दिख रहा है आपका तो सो कैंग वो कॉन्ग्रेचुलेशंस आपके लिए, आपने बहुत अच्छी edit करी थी। और जिन जिन लोगों ने पार्ट भी लिया था, सो थैंक you guys, आपने इतना पार्ट लिया और ज्वाइन करा मेरे contest को। और जस्ट इसमें विनर अनाउंस होगा, लेकिन विनर भी इस बार थोड़ा ट्रिकी टाइप सा है जो मेरे को लगता है, तो आपको ज़रूर कमेंट में लिखना पड़ेगा कि कौन विनर है। सो उसके अकॉर्डिंग मैं उसे Instagram फीड पे पोस्ट करूँगा। सो, पिछली बार मैंने चालू करा था ऊपर से, तो इस बार बिल्कुल नीचे से चालू हुआ, क्योंकि पिछली बार लोगों के थे रिस्पॉन्सेस कि ब्रो हम नीचे रह जाते हैं नेमिंग ऑर्डर से, ऐसे तो इस बार बिल्कुल नीचे से चालू रहेगा और अगली बार कोई और अरेंजिंग ऑर्डर रहेगा। सो हर बार की तरह के कोई सेम ऑर्डर नहीं रहेगा। पिछली बार स्टार्ट से करा था, इस बार बिलो से स्टार्ट करेंगे। सो सबसे पहले है VISHU DHALL की इमेज और इन्होंने मग शॉट edit कर रखा है। सो मग शॉट मुझे इनका बहुत अच्छा लगा था। लाइक मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बहुत अच्छा लगा मुझे इनका क्रिएशन। थोड़ा सा आइडिया सही था, लेकिन जो प्रॉब्लम आई थी वो ब्रो आपकी यहाँ पे आई थी, जब आप पी एन जीज़ डालते हैं तो वो पी एन जीज़ अच्छे से ब्लेंड नहीं हुई थी, जो मेरे को देखने में लगा। और तभी मैंने बोला कि ये पी एन जीज़ थोड़ी सी अच्छी नहीं लगी थी बस मुझे, और कोई प्रॉब्लम नहीं थी इसमें। जस्ट ये अच्छा मग शॉट edit था आपका और बहुत पसंद आया मुझे। और इसमें आपने जो फ्लेम्स है उसको थोड़ा अच्छे से और ब्लेंड करना था, और डस्ट स्पार्क जो आपने डाले थे उसे भी थोड़ा अच्छे से एनहेंस करना था। और ये टेक्स्ट पीएनजी जो फक लिखा हुआ है तो ये भी बहुत सही है। और अगर आपने बैकग्राउंड मैनिपुलेट करा है, शायद लग नहीं रहा, लेकिन अगर करा है तो बहुत अच्छी कटिंग करी है आपने।
So shout out to Vishal Dua Dhal, VISHU DHALL bro, आपने बहुत अच्छी edit करी है। फिर आता है विकी edit जोन ब्रो, आपका मुझे पबजी कंसेप्ट बहुत ही अच्छा लगा, ये बहुत ही प्यारा कंसेप्ट लगा मुझे आपने जो क्रिएशन कर रखी है और इसके अंदर आपने अच्छे से ब्लेंडिंग दे रखी है और फुटवर्क पे आपको और ज़्यादा काम करना है। अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे तो फुटवर्क पे आपको ज़्यादा काम करना है, फुटवर्क ही मेन रहता है। अगर आप यहाँ अच्छे से ब्लेंड नहीं करते हो तो आप कहीं पे ब्लेंड नहीं कर पाओगे अच्छे से। सो इस पे ज़रूर आप फोकस करें और शाउट आउट है भाई आपको भी, विकी edit जोन, ठीक है ब्रो, आपने भी अच्छा edit करा है। और जब मोशन ब्लर का आपने बहुत अच्छा यूज़ कर रखा है यहाँ पे पैराशूट में, और यहाँ पे थोड़ा और होना चाहिए और यहाँ मोशन ब्लर सही है, लेकिन यहाँ पे जो मेरे को कमी लगी वो है कि अगर कार ब्लर है तो पीछे का बैकग्राउंड भी ब्लर होना चाहिए। तो ये एक कॉमन सी मिस्टेक है जो आपको ज़रूर देखनी चाहिए थी। सो होप आप इसे चेक भी करें, ठीक है। और ये भी मोशन ब्लर सही है। नेक्स्ट है this is Ganesh bro की, और बहुत ही अच्छी edit करी है इन्होंने this is Ganesh में, क्योंकि इनके कलर टोनिंग मुझे बहुत अच्छी लगी और जिस हिसाब से इन्होंने ब्लेंडिंग कर रखी है बहुत ही प्यारी ब्लेंडिंग है ब्रो। आपने बस यहाँ पे प्रॉब्लम रह गई थी जब आप ये अच्छे से ब्लेंड नहीं कर पाते हैं चीज़ों को, तो यही बस मुझे थोड़ा सा खटका था और कुछ नहीं। और जब आप कटिंग करते हैं तो यहाँ पे रिम लाइट्स शायद आपने क्रिएट कर रखी हैं, तो रिम लाइट्स भी सही से देखें। और जब आप क्रिएट करते हैं, कट करते हो हेयर्स को, तो उन्हें ज़रूर चेक करें, क्योंकि ये फ्रिंजिंग जो आ जाती है हेयर्स में तो ये प्रॉब्लम है। इस पर ट्यूटोरियल डाल रखा है कि आप इसे फ्रिंजिंग कैसे दूर कर सकते हैं। सो आपकी इमेज बहुत अच्छी थी और आपने बहुत अच्छा कंसेप्ट लगाया था, लेकिन यहाँ पे भी एक थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई थी, यहाँ पे शेडो क्रिएट होती है हैंड्स के नीचे, तो आपको वो भी सही से सीखना है ब्रो। तो इस पर ज़रूर फोकस करें। आपकी इमेज बहुत ही अच्छी है और डैम श्योर Instagram पे एक, एक ना एक दिन ज़रूर वायरल होगी ब्रो। नेक्स्ट आते हैं तुषार पुष्पा ब्रो, आपका मुझे कंसेप्ट ये वाला अच्छा लगा क्योंकि आपने इसे बहुत ही अच्छी क्लैरिटी में कर रखा है जो मेरे को लगा। और क्लैरिटी से इन सेंस मतलब आपने बहुत ही अच्छी डेफिनेशन दे रखी है। और लेकिन बस मुझे यहीं पे कटा, जब आप पी एन जीज़ यूज़ करते हो तो आप ज़रूर चेकआउट करें कि वो पी एन जीज़ सही हो, अगर नहीं हो तो आप खुद क्रिएट करें, वो भी ज़्यादा बेटर रहता है। और ये कंसेप्ट पहले मतलब शायद तौकीर भाई के था या नहीं था वो मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन देखा हुआ है मैंने कॉन्सेप्ट। बस आपकी कटिंग अच्छी थी और आपने हर चीज़ का सिलेक्शन बहुत अच्छे से लिया, तो इसलिए सिलेक्टेड है आपकी इमेज। और जब भी आप यहाँ वर्क करें तो यहाँ आप देख सकते हैं आपके फुटवर्क में बहुत अच्छा वर्क नहीं है, तो इस पर ज़रूर वर्क करें, क्योंकि यहाँ पे जब आप शेडो क्रिएट करेंगे और फिर यहाँ पे भी क्रिएट करें शेडो से, तो ये दोनों ब्लेंड हो जाएंगे और अच्छे लगेंगे। और यहाँ पे जब कहीं रखा जाता है कोई चीज़ तो आप उस पर ज़रूर डेफिनेशन से देख के वर्क करें कि वो अच्छा लगे, ठीक है।
कटिंग भी सही है, लेकिन यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ रह गई थी, सो इसे ज़रूर चेकआउट करें आप, ठीक है ब्रो। और कोई प्रॉब्लम नहीं लगी मुझे इस इमेज में, और थोड़े फ्रिंज फ्रिंज हेयर थे, तो यार इस पर ट्यूटोरियल डाल रखा है जो आप अच्छे से वर्क कर सकते हैं। और जब आप ये ऐसे कलर करें photoshop से हेयर्स को, तो ओवरले में भी यूज़ करें, ओवरले ब्रश यूज़ करें और वाइट ब्रश लेके यहाँ पे पेंट करेंगे तो ये और शाइनी लगेंगे और लस्ट्रस लगेंगे, जैसे मैं अपने हेयर्स पे करता हूँ, ठीक है ब्रो। सो बहुत ही अच्छी edit थी आपकी और आपको वर्क हार्ड करना है। फिर आते हैं ब्रो tap for edit. भाई का बहुत ही अच्छा कंसेप्ट था, ऐसा मैंने क्रिएट कर रखा था कंसेप्ट। सो जस्ट इसमें मोशन ब्लर का बहुत अच्छा यूज़ है कि आपने फॉलिंग में दिखा रखा है मोशन ब्लर, लेकिन ब्रो मोशन ब्लर जब आपने यहाँ क्रिएट करा है तो हाथ पे भी क्रिएट होगा, तो इसका ज़रूर ख्याल रखें। और बर्ड में भी, क्योंकि इसके विंग्स एक जगह स्टे स्टिल नहीं रहते, क्योंकि ये हमिंग बर्ड है, अगर मैं कैमरे से भी कैप्चर करता हूँ तो इसके विंग्स हिलते हुए आते हैं, तो ये ज़रूर चेकआउट करें। और ब्रो आपके हेयर्स में थोड़ी सी कटिंग, थोड़ी नहीं कुछ ज़्यादा ही कहूँगा, इसको कटिंग को ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि डिटेल्स हेयर में ही दिखती हैं और जो आदमी हेयर्स अच्छे से कट कर लेता है तो यार वही बेस्ट रहता है, और हेयर कटिंग ही बहुत ज़्यादा मानी जाती है। So tap for edit bro के लिए भी शाउट आउट है भाई, आपने बहुत अच्छा edit कर रखा है। tanmoy editz, सो भाई का मुझे कंसेप्ट सही लगा। और मेन चीज़ इसमें ये थी कि आपने ब्लेंडिंग बहुत अच्छी क्रिएट कर रखी है बैकग्राउंड और फोरग्राउंड के साथ, आपने कलर मैच अच्छा रखा हुआ है, इसलिए ये इमेज सेलेक्टेड है। और माइट भी जो आपने यहाँ पे डस्ट और स्पेकल्स यूज़ कर रखे हैं वो भी अच्छे से ब्लेंड हो रहे हैं, क्योंकि सेम कलर टाइप से, और आपने वाइट को थोड़ा सा ऑफ वाइट येलो रखा है, सो ये बहुत ही अच्छा कॉन्ट्रास्ट क्रिएट कर रहा है। हालांकि आपके हेयर्स में थोड़ी सी कटिंग में प्रॉब्लम है और यहाँ आप स्मज टूल का यूज़ करते हो तो स्मज टूल से बचें ब्रो, आप अच्छे से हेयर कटिंग सीखें। और जब आप ऐसे करें तो इनर जो कपड़े रहते हैं उन्हें ज़रूर छुपाएं, ये बहुत ही वैसा रहता है, photo को कम लुक देता है ख़राब सा। सो, अच्छी photo है आपकी ब्रो, आपने अच्छी ब्लेंड क्रिएट कर रखी है, और एडिट्स करें ब्रो। नेक्स्ट आते हैं rohitdhole 412। सो भाई का मुझे कंसेप्ट बहुत अच्छा लगा और जैसे ब्लेंडिंग आपने क्रिएट कर रखी है वो बहुत ही अच्छी है, क्योंकि कॉन्ट्रास्ट मैच हो रहा है आपका। जब कॉन्ट्रास्ट मैच होता है तो इमेज भी अच्छी लगती है, लेकिन आपने यहाँ पे वर्क थोड़ा सा ख़राब कर रखा है, तो आप इस पे ज़रूर चेक करें, क्योंकि आपका एक लेग कहीं फ्लोट कर रहा है, एक लेग नीचे से है, तो ज़ाहिर सी बात है वो कहीं स्टे करेगा नहीं, तो उसे आप थोड़ा ब्लेंड रखें ब्लैक में कि वो ज़्यादा दिखे ना। और जब आप इधर सेट कर रहे हो तो आपकी रिफ्लेक्शन भी यहाँ क्रिएट होती है थोड़ी सी, तो उस पर भी ध्यान दें ब्रो, ठीक है ब्रो। और सीट के नीचे भी शेडो आती है। और यहाँ पे मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लगी है, जब आपने कट आउट कर रखा है तो ये ब्लर दिख रहा है एज, तो ये ब्लर ना रहे, इसे परफेक्ट एज कट करें। सो, अच्छी edit थी ब्रो आपकी, आपके हेयर्स में भी सही है थोड़ी कटिंग, लेकिन इसको भी ज़रा परफेक्ट करें। उसके बाद Rahulsamal18 ब्रो आपका कंसेप्ट बहुत अच्छा लगा मुझे, आपने डुअल कंसेप्ट कर रखा है यहाँ पे और I am possible type. आपने हेयर्स में यहाँ इस स्मज से कटिंग कर रखी है और उसके बाद आपने पेंट कर रखा है। सो ब्रो इस टूल से बचें, स्मज आपकी photo को ख़राब करता है, कभी वो इतना अच्छा रिजल्ट प्रोड्यूस नहीं करता। और जब आप हाथ पे ऐसे देखें तो इससे आप आ, टूल होता है शायद जिससे हम ब्लैमिशेस फिक्स करते हैं, तो उससे ज़रूर फिक्स करें इसे। और जो ये आपके वाइटनेस आ रखी है हेड पे, तो इसे भी ज़रूर रिमूव करें। सो, आपकी कटिंग भी बहुत अच्छी है और आपने ब्लेंड भी अच्छे से क्रिएट कर रखा है। सो हेड्स ऑफ ब्रो, आपने बहुत अच्छा कंसेप्ट क्रिएट करा है। Rahulsamal18। और उसके बाद आते हैं प्रथम आ, कुर, कुर कुरेकर ब्रो, आपका नाम गलत लिया हो तो। और ये कंसेप्ट क्रिएटेड है या कॉपी नहीं कह सकता शायद मैं, लेकिन अच्छा कंसेप्ट लगा मुझे, मैंने देखा नहीं है Instagram पे, सो इसलिए सेलेक्टेड है। आप ज़रूर कमेंट करें बाकी लोग अगर आपने देखा हो। सो अवेयर रहूँ मैं हर चीज़ के लिए। और अच्छा लगा मुझे कंसेप्ट। बस यहाँ पे हेयर हाथ की कटिंग बहुत गंदी है और आपने पी एन जीज जो यूज़ कर रखे हैं वो बहुत ही लो क्वालिटी की हैं। सो हमें हमेशा photo को हाई क्वालिटी में एक्सट्रैक्ट करें और निकालें, क्योंकि इससे प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। ठीक है ब्रो, आपका कंसेप्ट बहुत सही है, लेकिन आपकी कटिंग बहुत ही मतलब कम है, उसे थोड़ा एनहेंस करें ब्रो। ऐसे फ्रिंज क्रिएट नहीं होते, ये फ्रिंज हटाए हैं आप। So shout out to you bro Pratham, आपने बहुत अच्छी edit करी है। फिर आते हैं ब्रो Pixel _snap, भाई ने बहुत ही ऑसम क्रिएट कर रखा है टॉनी मैफर्ड स्टाइल में। सो, आपकी सिलेक्शन बहुत अच्छी है, लेकिन ब्रो आप हेयर पे वर्क नहीं करते हो बिल्कुल भी, आपने सीधा कट डाल रखा है। तो यार इसे ज़रूर चेकआउट करें आप, ऐसे डायरेक्ट सीधा ही कट नहीं होता और पैर वैर अच्छे से ब्लेंडेड है। लेकिन यहाँ जब आप देखेंगे कि आ, दो चीज़ें यहाँ ब्लेंड मिक्स हो रही हैं, तो यहाँ पे आपको फील्ड ब्लर यूज़ करना होता है, ना कि गॉसियन ब्लर ब्रो। तो इसका ज़रूर ख्याल रखें आप।
सो अच्छी पिक थी bro, Pixel snap shout out है आपको। फिर आते हैं ओम राज होड। ब्रो मुझे आपका नाम सही से नहीं पता चला था, इसलिए मैंने ईमेल वाला नाम लिया था शायद। और यहाँ आपने आपने बहुत अच्छा वर्क कर रखा है। इसमें ये पी एन जीज़ के साथ थोड़ा सा ब्लेंड हो जाता अगर आप इसके कलर वाइट कलर को थोड़ा ऑफ वाइट कर देते। सो, जैसे ये हॉर्स में आप देख सकते हैं ऑफ वाइट स्प्लैश है, तो ऑफ वाइट होता तो और अच्छा लगता। और हेयर्स भी अच्छे कटेड हैं, लेकिन यहाँ पे जब आप एज सिलेक्शन करते हो तो आपने वापस से उसे मास्क करके रिमूव नहीं करते हो, मतलब इरेज नहीं करते हो। आप एक ही बार लाइक एज डिटेक्शन यूज़ करते हो और उसमें प्रॉब्लम आ जाती है। सो एज डिटेक्शन को परफेक्ट करें। और आपकी यहाँ पे वॉच भी गायब है, सो इसका ज़रूर ध्यान दें ब्रो। आप आम, आप अच्छी edit क्रिएट करते हो, बस थोड़ा फोकस्ड रहने की ज़रूरत है आपको। फिर आते हैं mizan kheradwa खेराड वाला। सो ब्रो आपका कंसेप्ट मैंने इसलिए चुना क्योंकि आपने डिटेलिंग में वर्क कर रखा है। डिटेलिंग परफेक्ट थी आपके फ़ोटोज़ में। और जब आपको ऐसा लगे कि बम्प्स क्रिएट हो रहे हैं आपकी स्किन में, तो आप इसे लिक्विफायर टूल से बिल्कुल अच्छे से स्ट्रेच करके एक इवन लुक दीजिए। इवन लुक देने से आपका ही फ़ायदा रहेगा, आपकी बॉडी थोड़ी और अच्छे से दिखेगी। और जैसे ये यहाँ क्रिएट हो जाते हैं तो इसे इवन कर दें लिक्विफायर टूल से, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं भाई ने बैकग्राउंड में बहुत अच्छी आ, ये क्रिएट कर रखी है। लेकिन ब्रो आपने जब ये क्रिएट करा था इसमें एक चीज़ और ध्यान देनी थी, आपने मिरर में जो रिफ्लेक्शन क्रिएट करा है तो यहाँ ये चीज़ आती है कि आ, आपका बैक साइड विजिबल होगा उसमें मिरर में। कभी आपका ये थोड़ी होगा कि मिरर यहाँ पे लगाया और आपकी गर्दन ही विजिबल हो जाएगी। सो इसमें बस पर्सपेक्टिव का एरर है, लेकिन आपने दिमाग बहुत सही लगाया था ब्रो। तो इसको फ्लिप्ड इमेज रखनी होती है, मतलब आपका बैक साइड दिखता है मिरर में। सो यहाँ पे ज़रूर ध्यान दें इस चीज़ पे। बाकी आपकी edit बहुत अच्छी लगी मुझे। उसके बाद आते हैं meet andharia. ब्रो आपका मुझे ये कंसेप्ट बहुत अच्छा लगा और किसी ने मेरी photo ऐसी edit कर रखी थी, सो मुझे ये बहुत पसंद आया कि आप बहुत सारे अपने ही आर्ट दिखा रहे हो एक ही आर्ट के थ्रू। सो आपकी कटिंग भी बहुत अच्छी लगी मुझे, लेकिन कटिंग थोड़ी थोड़ी पॉइंट पे फ्रिज फ्रिज्ड है, मतलब अच्छे से नहीं है। और यहाँ आपको लेग पे ब्लेंड करना और अच्छे से सीखना है ब्रो। आप यूट्यूब पे ट्यूटोरियल्स देख सकते हो, आपको लेग्स अच्छे से ब्लेंड करने आ जाएंगे। और यहाँ हेयर में थोड़ी सी कटिंग प्रॉब्लम है, तो इस पे ज़रूर वर्क करें आप। और बाय the way आपकी ऑसम पिक है ब्रो, बहुत अच्छी लगी मुझे।
उसके बाद m.a.n.g.a.l.am ब्रो की है और यहाँ ये बहुत ही प्यारा कलर टोन्ड इमेज दिया है ब्रो आपने, लेकिन फिर आपने यहाँ पे इसे क्या बोलते हैं, स्मज टूल यूज़ कर रखा है आपने, तो स्मज से बचें और स्किन रीटचिंग बहुत अच्छे से करें और डीप करें, क्योंकि यहाँ पे आपके रह गया है फेस पे, यहाँ भी रह गया है और यहाँ पे, यहाँ पे। सो जब आप रीटच करें तो हर चीज़ का ध्यान रखें और हैंड्स का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखें कि हैंड पे भी रीटचिंग होती है। सो यहाँ भी ध्यान रखें। और ब्रो आपकी बहुत अच्छी इमेज लगी मुझे। उसके बाद लाइफ हैकर ब्रो, आपका ये वाला कंसेप्ट बहुत अच्छा लगा मुझे, आपने जो क्रिएट कर रखा है, लेकिन आपकी cutting up to the mark नहीं आती है ब्रो। आप यहाँ पे फ्रिंजेस देख सकते हैं, तो आप कटिंग के लिए पेन टूल यूज़ करें, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। और यहाँ आप शेडो क्रिएट करें और ये फिंगर देखिए आप सही से क्रिएटेड नहीं है, लेकिन कंसेप्ट बहुत अच्छा था। और जब आप रीटचिंग करें लाइक फ्रीक्वेंसी सेपरेशन किसी मिक्सर ब्रश से, तो आप सही से करें और ज़्यादा ना करें ओवरडू, ठीक है ब्रो। और आपने बहुत अच्छी edit करी है। फिर आते हैं ब्रो kaifkhanofficial, भाई को तो मैं <laughs> जानता हूँ, instagram पे फॉलो भी कर रखा है ब्रो को, और भाई की edit बहुत अच्छी है। जस्ट मुझे इसमें यहाँ पे ये एरर लगा है, यहाँ पे ये एक्स्ट्रा शेडो रह गई है और कुछ नहीं है ब्रो। और थोड़ा सा पैर में भी ब्लेंड इशू लगा मुझे, क्योंकि यहाँ पे जो ये फ्लावर्स क्रिएटेड है इसमें से ट्रांसपेरेंट नहीं है पैर, थोड़े से अगर ट्रांसपेरेंट होते तो और अच्छे लगते। और वाटर में जब फ्लोट करते हैं ये कैंडल्स, तो इनकी जो लाइट होती है ये स्टिल नहीं है। अगर आप देखें पीछे तो वेव्स आ रही हैं, तो इनमें वेव्स क्रिएट करने के लिए आप डिस्प्लेसमेंट मैप यूज़ कर सकते हैं, वो भी परफेक्ट रहेगा। और जानता हूँ ब्रो ये picsart में एडिटेड है, इतना नहीं कर सकते, लेकिन करना तो पड़ता है। सो हैट्स ऑफ ब्रो, आपने बहुत अच्छी edit कर रखी है और आगे भी आप बहुत अच्छी edit करेंगे ब्रो, पता है मुझे। आ, उसके बाद आते हैं K P EDITZ. K P EDITZ bro, आपने बहुत ही अच्छे से ब्लेंडिंग क्रिएट कर रखी है। ब्लेंडिंग इन सेंस आपने आ, जो वाइट कलर है उसी टाइप का बैकग्राउंड ले रखा है, तो फोरग्राउंड बैकग्राउंड बहुत अच्छे से ब्लेंड हो रहा है, जो मुझे बहुत ही पसंद आया। और आपने आइज़ में भी यहाँ लेंस यूज़ कर रखा है, लेकिन लेंस आपने अच्छे से यूज़ नहीं करा है। आप थोड़ा इसे ब्लर करें, क्योंकि आप देख सकते हैं कि आपका लेंस ज़्यादा शार्प है और बाकी इमेज थोड़ी सी ब्लर्ड आउट है, तो लेंस को भी थोड़ा ब्लर रखें, उससे क्या होगा कि आपकी इमेज बहुत ही अच्छे से उभर के आएगी। और यहाँ पे हेयर्स के पास भी आपकी फ्रिंजिंग क्रिएट हो रही है, तो हेयर्स पे ज़रूर वर्क करें, बहुत सारे लोग हेयर्स में ही मार खा जाते हैं। उसके बाद आते हैं itsaish_official ब्रो, आपका बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये कंसेप्ट, और लाइक सबसे अनोखा लगा मुझे कंसेप्ट, मैंने ऐसा कंसेप्ट नहीं देखा नेट पे। लेकिन आप जब टैटूज़ ब्लेंड करते हैं तो इनमें ब्लर भी आता है ब्रो थोड़ा सा, तो थोड़ा सा ब्लर ज़रूर ऐड ऑन करें। और गेम ऑन बहुत अच्छा है। और जब आपने स्पीकर रखे तो यहाँ शेडो एक हार्ड क्रिएट होती है, तो हार्ड शेडो ज़रूर क्रिएट करें, क्योंकि आपने हार्ड शेडो कहीं क्रिएट नहीं कर रखी। आप पैर के नीचे भी हार्ड शेडो क्रिएट, क्योंकि लाइट आपके पैर के नीचे से पास नहीं हो सकती है, तो इस केस में आपको यहाँ पे जस्ट यहाँ पे पेंट करना पड़ेगा और पैर को थोड़ा सा अच्छे से ब्लेंड करते तो ब्रो ये परफेक्ट इमेज हो जाती और कोई प्रॉब्लम लगती ही नहीं इस इमेज में। सो हेड्स ऑफ ब्रो, आपने बहुत अच्छा है और पार्ट लिया इसमें। सो हेड बहुत ही अच्छी edit लगी मुझे भाई, आपकी इनोवेटिव थी edit. इसके बाद आता है injamul islam J R official bro, भाई को तो मैं फॉलो भी कर रहा हूँ Instagram पे, आप भी फॉलो कर सकते हैं। आ, बहुत ही अच्छी edit क्रिएट करते हैं और लाइक डीप एंड कंसेप्ट होते हैं। लेकिन ब्रो जो आप डी कंटेमिनेट यूज़ करते हो हेयर्स में, उसे रहने दो डी कंटेमिनेट, आप मैनुअल सिलेक्शन पे ज़्यादा बिलीव रखो ब्रो, वो ज़्यादा बेटर रहता है। और आपने बहुत ही अच्छे से कटआउट्स क्रिएट कर रखे हैं अपने बॉडी के, सो ये बहुत ही अच्छा लगा मुझे और यूनिक है अपने में ही कंसेप्ट ये वाला। सो ब्रो शाउट आउट है आपको यार, injamul islam जे आर ज़रूर फॉलो करें ब्रो को, भाई बहुत अच्छे कंसेप्ट बनाते हैं। फिर आते हैं hr creations की तरफ। सो ब्रो आपकी मुझे ये पिक बहुत अच्छी लगी, लेकिन बस हेयर्स में वर्क थोड़ा अच्छे से करें। और जब आप पेंट यहाँ डालते हैं फेस पे तो इसे भी थोड़ा अच्छे से माइंड करें, और ऐसे नहीं होता कभी भी पेंट, सो इसे ज़रूर ध्यान करें और किसी की इमेज का रेफरेंस ले जब आप क्रिएट करें, सो फिर आपकी बहुत ही अच्छी इमेज दिखेगी। आ, उसके बाद आपके यहाँ हैंड के बीच में यहाँ कट आउट रह गया था, तो सो ब्रो इसे भी ज़रूर चेकआउट करें। आ, ऐसे कट आउट लीव ना करें कभी भी। उसके बाद hey people ब्रो, आपकी इमेज मुझे बहुत ही अच्छी लगी, आ, आपने जैसे क्रिएट कर रखा है, नेक्स्ट लेवल है ब्रो ये। और आपने अच्छे से ब्लेंड कर रखा है पैरों और उसको अपने शूज़ और रोड के बीच में, लेकिन इसमें इमेज की प्रॉब्लम लग रही है क्योंकि अगर मैं जूम, जूम इन करूँ Instagram पे भी पता चल जाएगा मुझे इतना। आ, आप, आप एच डी में है लेकिन बैकग्राउंड थोड़ा कम एच डी में है, सो वॉलपेपर ज़रूर एच डी में सेलेक्ट करें। और आपने हर जगह वर्क बहुत डिटेलिंग में कर रखा है, यहाँ शेडो भी आपने क्रिएट कर रखी है, सो ब्रो आपका काम बहुत ही अच्छा है। लेकिन एक चीज़ का और ध्यान रखें कि, आ, जब आपकी लाइट इधर से आती है तो यहाँ रिम लाइट भी क्रिएट होगी, सो रिम लाइट पे भी आप ध्यान दें, सो वो बहुत ही रहेगा अच्छा। सो hey people ब्रो को शाउट आउट है, आप ज़रूर चेकआउट करें। उसके बाद आते हैं Faraaz Editz ब्रो, भाई बहुत ही यूनिक कंसेप्ट बनाते हैं और अच्छा लगता है मुझे इनका कंसेप्ट देख के ब्रो, आप बहुत सही वर्क करते हैं। बस इसमें प्रॉब्लम ये रहती है कि आप जब क्रिएट करते हो तो लाइट के अकॉर्डिंग वर्क करा करो ब्रो, कि ना कि फ्रंट लाइट के हिसाब का वर्क करा करो, आप बैकलाइट के अराउंड वर्क करा करो। और इसमें डे नाइट का फ़िल्टर यूज़ करके आप इसे और ही अच्छे नेक्स्ट लेवल पे ले जाते हैं। सो ब्रो आप ज़रूर ट्राई आउट करो, मैं नहीं बताऊंगा आपको कि कैसे डे एंड नाइट फ़िल्टर को यूज़ करना है, लेकिन की है वो आपके सक्सेस के लिए। आ, फिर बढ़ते हैं डे आर क्रिएशन की तरफ। ब्रो आपका कंसेप्ट मुझे बहुत ही अच्छा लगा, ये मून वाला, और इसमें लेकिन आपने ब्लेंड पैर के नीचे फिर से अच्छी से नहीं करी है, तो यार इसे ज़रूर करें आप अच्छे से। और ऐसे कोई टाइटल लिखने से कोई फ़ायदा नहीं होता ब्रो, इमेज के नीचे कि डिज्नी विज्नी इतना सारा आप लिख के डाल दो, ये सब कोई फ़ायदा नहीं देता है कभी। आप जस्ट अपनी सिंपल इमेज क्रिएट करें, वही बहुत ही अच्छी है। फिर आते हैं डीवी क्रिएशन। ब्रो आपका कंसेप्ट बहुत ही यूनिक और अच्छा लगा मुझे इस टाइम पे कि आपने आ, पैर के नीचे की लाइट बहुत ही अच्छे से क्रिएट कर रखी है, मतलब शेडो परफेक्ट है ये। बस यहाँ पे थोड़ी सी और आगे तक क्रिएट होती है शेडो, इस पॉइंट तक आती है शेडो। सो बहुत ही अच्छा लगा मुझे। और आपने जो ये बैक पे बेन टेन पे अपनी वो क्रिएट कर रखी है रिफ्लेक्शन, वो भी बहुत ही अच्छी लगी मुझे। और हेयर कटिंग भी आपकी अप टू द मार्क बहुत ही अच्छी है bro. So hats off bro, आपने बहुत अच्छा एक कंटेंट क्रिएट कर रखा है अपने Instagram के लिए। So D V creation shout out है ब्रो आपको, आपने बहुत अच्छा कंटेंट क्रिएट करा है। फिर उसके बाद आते हैं anujbhatia.official। ब्रो आपका ये कंसेप्ट मुझे बहुत ही अच्छा लगा, लेकिन आप पी एन जीज थोड़ी और रियलिज्म वाली यूज़ करें, मतलब रियल बर्ड्स को कट आउट करें, लाइक कट आउट चीज़ें यूज़ ना करें बिल्कुल भी। सो इस पे ज़रूर आप फोकस करें ब्रो, आपका कंसेप्ट बहुत ही अमेजिंग और नेक्स्ट लेवल पे है और कोई प्रॉब्लम नहीं लगी है मुझे इस चीज़ में। फिर आते हैं abhay007.ak ब्रो। ब्रो आपका कंसेप्ट बहुत ही अच्छा लगा मुझे, फ्रेम में से बाहर वाला। और इसमें जो प्रॉब्लम है वो है कटआउट्स में आपके हैंड्स बिल्कुल भी अच्छे से कट नहीं है, रफ़ कट है बिल्कुल भी, और आपने शूज़ का भी सही से नहीं ध्यान दिया है ब्रो। इसे ज़रूर चेकआउट करें और अच्छे से शेडो भी क्रिएट करें। आपने इधर कर रखी है लेकिन इधर कम क्रिएट करी है, सो इसका ज़रूर ध्यान दें। फिर आते हैं swayam03 ब्रो। भाई आपने बहुत ही अच्छा ब्लेंड क्रिएट करा था अपने पिक और उसके साथ विंटेज इफेक्ट टाइप में, लाइक आपने ब्लेंडिंग परफेक्ट दी है, लेकिन लेकिन जब photo आप क्रिएट करते हो तो बैकग्राउंड में भी ब्लर आता है थोड़ा सा, तो यहाँ से ब्लर आपको डालना चाहिए था। और यहाँ हेयर्स में मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लगी है, सो हेयर्स पे भी ज़रूर आप फोकस करें। फिर आते हैं d__lodhi ब्रो, लास्ट कंसेप्ट और बट नॉट लीस्ट. और बॉय का बहुत अच्छा लगा मुझे ये वाला कंसेप्ट कि आपने फिंगर से डायरेक्ट यहाँ तक कनेक्ट कर रखे हैं अपने फिंगर्स और यहाँ पे भी कनेक्ट कर रखे हैं। सो ये अच्छा लगा मुझे देख के। और लेकिन यहाँ पे जब आप ये क्रिएट करते हैं थ्रेड्स तो थोड़ी थोड़ी शेडो भी क्रिएट करें, वो भी बहुत अच्छी लगेगी। और ब्रो का आफ्टर एंड बिफोर भी है, सो अच्छा मैनिपुलेट कर रखा है आपने, लेकिन हेयर में जो आपने ब्लर यूज़ कर रखा है यार वो अनएक्सेप्टेबल है। सो इसे ज़रूर वर्क करें और फेस पे ही रीटचिंग रहने दें, हेयर्स तक ना जाने दें, कट आउट अच्छे से करें आप। सो रैप अप करते हैं ब्रो यहाँ सारे ट्यूटोरियल ट्यूटोरियल कह रहा हूँ competition को। और जो मुझे सबसे अच्छी और पर्सनली दी बेस्ट लगी है वो लगी है मुझे D.V.B Creation की ब्रो। आ, आपने बहुत ही ऑसम और अच्छा आर्ट वर्क क्रिएट कर रखा है और मैं ज़रूर आपको मेंशन करूँगा अपने स्टोरी में और आप ज़रूर चेक करें। और बाकी सब लोगों ने भी बहुत अच्छे से पार्ट लिया है, लाइक हर किसी ने बिल्कुल नेक्स्ट लेवल वर्क करा है। और मैं चाहता हूँ कि भाई आप सारे एनकरेज करें, एक दूसरे को सपोर्ट करें और लाइक जब तक आप दूसरे को नहीं सपोर्ट करेंगे तो वो आपको नहीं सपोर्ट कर पाएगा। और आ, हमेशा दूसरों की पोस्ट को ज़रूर लाइक और अप्रिशिएट करें क्योंकि उससे उन्हें मोटिवेशन मिलता है। सो थैंक यू गाइज़, यहाँ तक आप आए।